थोड़ा सा नमक गिरा देना इधर, जिसको भी आप प्यार करते हो, चाहे वो शादीशुदा औरत है या कुंवारी, हमेशा के लिए हो जाएगी आपकी। मित्रों, कोई अगर ऐसा है जो आपसे नाराज़ हो गया है, आपका प्यार एक तरफा है, आप किसी को हासिल करना चाहते हैं, पाना चाहते हैं, चाहे वो लड़की है या कोई लड़का हो, आदमी हो या औरत हो, विवाहित हो अविवाहित हो, आपने अगर उसे पाना है और आपने अगर ये जिद बना ली है, ठान ली है, तो बस ये सरल सा नमक का उपाय कर लेना। वो इंसान जिसके लिए भी आप इसे करेंगे हमेशा के लिए हो जाएगा आपका। मात्र तीन घंटे में असर करने वाला ये शक्तिशाली उपाय उस इंसान को जिसके लिए भी आप करेंगे उसे आपका दीवाना बना देगा। वो तड़पेगा, आपके लिए बेचैन होगा और हमेशा के लिए हो जाएगा आपका। तो निसंकोच होकर इस उपाय को आप करें। उपाय के लिए कोई भी किसी भी प्रकार की बाध्यता नहीं है और कोई भी इसके आपको नकारात्मक परिणाम नहीं मिलेंगे अगर आपसे उपाय में कोई चूक, कोई गलती भी हो जाती है। बस आपने उपाय को बताए गए तरीके से कर लेना है और आप देखेंगे कैसे वो इंसान जिसे आप चाहते हैं हमेशा के लिए हो जाएगा आपका। तो आइए मित्रों, जानते हैं उपाय को किस प्रकार से करना है। बहुत सरल सा उपाय है। थोड़ा सा नमक लेना है, एक आपने छोटा सा सफ़ेद कागज़ ले लेना है, चौकोर सा ले लें, कॉपी का कागज़ ले लें, कोई अन्य कागज़ ले लें, सफ़ेद ले लें, धारीदार वाला है तो भी कोई परेशानी की बात नहीं है। एक स्थान पर बैठ जाएं, जहाँ बैठेंगे अपनी दिशा पूर्व की रखेंगे, यानी जिस तरफ से सूर्यदेव उदय होते हैं ईस्ट की ओर मुख करके आपने बैठना है। कोई भी साफ कपड़ा या आसन बिछा लें और उपाय को किसी भी समय आप कर सकते हैं। बस उपाय शुरू करने से पहले अपने हाथ, मुंह, पैर अच्छे से धो लें। एक लाल या हरे रंग का स्केच पेन, पेन या मार्कर अपने पास रख लें। कागज पर उस व्यक्ति का नाम लिखें जिसके लिए आप इसे कर रहे हैं। नीचे संख्या ठीक उसके नीचे लिख दें शून्य शून्य एक, जैसे दिल करे वैसे उसके नीचे लिख दें। शून्य शून्य एक मतलब ज़ीरो ज़ीरो वन। नाम जो उसका लिखेंगे केवल पहला नाम ही लिखना है, लिखना है जिससे आप उसे पुकारते हैं। जैसे मान लीजिए उसका नाम सीमा शर्मा है, आपने केवल सीमा लिखना है। अगर पुरुष है, रोहित शर्मा है, रोहित लिखना है, इस प्रकार से। नीचे शून्य शून्य एक। अब आपने क्या करना है, जो नमक आपने लिया है इसे आप किसी पात्र पर लेंगे, कटोरी हो, चम्मच हो। अब आपने उल्टे हाथ से थोड़ा सा नमक, चुटकी भर, ज़्यादा भी हो सकता है थोड़ा, उठा लें, चुटकी से उठाएं या आप जैसे दिल करे थोड़ा सा नमक उठाकर इस कागज़ पर डालें, कागज़ की पुड़िया बना लें। इस पुड़िया को अपने सीधे हाथ पर पकड़ लें और अपने सिर के ऊपर चार बार मारें, चार बार, फोर टाइम्स।
जैसे दिल करे वैसे घुमा लें चार बार। और उसके बाद आंखें बंद करके इस पुड़िया को अपने हाथ, इस सीधे हाथ पर ही आपने रखना है, मुट्ठी में रखें, कस के बंद नहीं करना, पूरी बंद ना हो तो भी कोई बात नहीं है। और उस व्यक्ति को स्मरण करें जिसके लिए भी आप इसे कर रहे हैं, ध्यान करें पाँच सेकंड, दस सेकंड, पंद्रह सेकंड, और उसके बाद बोलें ये मंत्र, ओम हींग त्रींग यशो वशो अमुक वश्यम। ये आपने जो मंत्र है इसे आपने सात बार बोलना है। मंत्र में अमुक के स्थान पर उस व्यक्ति का नाम लेंगे, जैसे लिखा है वैसे ही। बस ये मंत्र आपने सात बार जब बोल लिया, उसके बाद आंखें खोलें। ये जो पुड़िया है इसे अपने पास घर में संभाल लें, बस संभाल लें, जो भी आपकी खास जगह हो, प्राइवेट जगह हो, निजी हो, उस स्थान पर आप संभाल लें। अगले दिन आपने किसी भी समय इस पुड़िया को घर से बाहर ले जाना है और किसी भी पेड़ या पौधे के जड़ पर रखाना है, ना हो किसी दीवार के किनारे रख दें। ये बस चुपचाप से करके आपने वापस आ जाना है। जब आप इसे रखेंगे उस समय कोई देखे नहीं, बिल्कुल गुप्त रूप से आराम से छुप कर रख लें और आपने किसी से बात नहीं करनी। सीधे घर आएँ या कहीं और जा रहे हैं, दफ्तर जा रहे हैं, कहीं भी जाना हो वहाँ भी जा सकते हैं। ये आपने कार्य कर लिया, उसके बाद आप देखें कैसे सामने वाला तड़पता हुआ तीन घंटे में उस पर असर होगा और वो अगले दिन तक आपसे खुद संपर्क करेगा और आपके लिए हो जाएगा बेचैन। तो आशा करते हैं मित्रों उपाय आपको ठीक प्रकार से समझ में आ गया होगा। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में एक ऐसे ही बहुत ही शक्तिशाली उपाय के साथ। अपना ख्याल रखें, खुश रहें। नमस्कार।